हेलो फ्रेंड्स, मैं नरेश चौकसे और आज के वीडियो में हम typesofplantlayout के बारे में जानने वाले हैं। किस किस टाइप के प्लांट लेआउट्स होते हैं जनरली हम जानेंगे। Product layout, process layout, fixed position layout और कंपाउंड plant layout के बारे में, इन चारों टाइप के plant layout के बारे में जानेंगे, जिनसे जिन plant layout के, अ, बिहाफ पे या फिर उनमें जिस टाइप का मटेरियल प्रोड्यूस होता है उनके एग्जांपल्स को भी हम देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम हमारा प्लांट का टाइप देखेंगे, plant layout का टाइप देखेंगे जो कि है product layout. Product layout जो हम एग्जांपल से समझते हैं, जो भी ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज़ होती हैं या फिर जो ब्रू इंडस्ट्रीज़ होती हैं, ब्रू मीन्स अल्कोहल इंडस्ट्रीज़ होती हैं, उन सब में एक लाइन होती है, है ना। जो लाइन होती है वो सारी product layout होती है। मीन्स यहाँ पर, अ, जो इनका लेआउट होता है वो प्रोडक्ट बेसिस होता है, प्रोडक्ट डिपेंडेंट होता है। जहाँ पर एक साइड से मतलब एक एंड से मटेरियल इन होता है और सेकेंड हैंड से मतलब, अ, जो एक एंड से प्रोडक्ट हमारा इन हुआ, जो रॉ मटेरियल इन हुआ, वहाँ पे मशीन्स होती हैं, इक्विपमेंट, टूल्स, जिग्स, फिक्सचर्स और manpower सारा हर एक मशीन पे रह-, लगा रहता है, अवेलेबल रहता है और वो लाइन चलते हुए जाती है एक मशीन से सेकंड मशीन, सेकंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ और ऐसे ही करके एंड जो हमारे मशीन जो लाइन का एंड होता है वहाँ पे प्रोडक्ट हमारा फिनिश प्रोडक्ट निकलता है। तो वहाँ पे product layout होता है। मीन्स प्रोडक्ट एक साइड से इन हुआ और जो उसका सेकंड एंड होगा, मतलब जहाँ पे लाइन खत्म हो रही है वहाँ से हमको फिनिश गुड, गुड मिलता है। इसमें जो साइकिल टाइम होता है ना वो बहुत कम होता है। यहाँ पे प्रोडक्ट्स जो बनते हैं वो काफ़ी कम टाइम में बनते हैं और इनका वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा होता है। जहाँ वॉल्यूम ज़्यादा होता है वहाँ पे product layout का यूज़ किया जाता है। चलिए अब इसमें नेक्स्ट हमारा टाइप देखते हैं जो कि है process layout. Process layout product layout से टोटली डिफरेंट होता है। इसमें कहीं भी लाइन नहीं चलती है। इसमें मशीन्स, अ, प्रोसेस के, अ, सॉरी प्रोडक्ट के अकॉर्डिंगली ही, अ, अरेंज नहीं की जाती। जैसे कि एक, एक प्रोसेस के बाद दूसरा प्रोसेस, दूसरे प्रोसेस के बाद तीसरा प्रोसेस, ऐसे अरेंज नहीं की जाती है। मशीन्स को अरेंज किया जाता है अपने अकॉर्डिंगली, है ना। process layout में इस तरह से किया जाता है। जैसे कोई मशीनिंग शॉप है, कहीं पे मिलिंग है, कहीं पे लेथ है, ग्राइंडिंग है, इस तरह से अरेंज किया जाता है ना। तो product layout और process layout दोनों टोटली डिफरेंट होते हैं। process layout में कभी भी प्रोडक्ट डिपेंडेंट नहीं होता है, यहाँ पे सिर्फ प्रोसेस डिपेंडेंट होती हैं चीज़ें। चलिए इसके बाद हमारा नेक्स्ट टाइप देखते हैं जो कि fixed position layout. Fixed position layout में हमारा जो प्रोडक्ट है, जो हमारा फिनिश प्रोडक्ट हम बनाने वाले हैं, जो रॉ मटेरियल से लेके सारी चीज़ें, वो एक फिक्स्ड होता है। बाकी सारे अदर मटेरियल सब assemblies, tools, equipments, manpower और जो भी कुछ है वो वहाँ पर खुद आता है। खुद आता है मतलब हम लेकर आते हैं, खुद से नहीं आता है, खुद हम लेकर आते हैं और फिर वहाँ पे एक जगह पे काम करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम समझ लेते हैं कोई टरबाइन है या कोई मिल हुई या बॉयलर्स हुए या फिर कोई बड़ा सा शिप है। अब शिप को तो हम जगह जगह मूव नहीं कर सकते या फिर लाइन पे तो नहीं चला सकते, ये एक मशीन से दूसरी मशीन पे तो लेके नहीं जा सकते हैं ना। इसलिए जो भी heavy equipments sorry heavy products होते हैं जिनका वजन टनेज में होता है, थाउजेंड्स ऑफ टनेज में होता है, वहाँ पे ये सारी चीज़ें आती हैं, हम लेकर आते हैं, portable machines, man powers, equipments आते हैं, हम उनको लेकर आते हैं और यहाँ पे वर्क परफॉर्म करते हैं। मीन्स यहाँ पे फिक्स पोजीशन होती है, या फिर हम कोई एक साइट समझ लें, चाहे पीजीसीआईएल की हो, एनटीपीसी हो या कोई भी कंस्ट्रक्शन साइट समझ लीजिए, तो वहाँ पे हम सारी मशीन्स को, टूल्स, इक्विपमेंट और मैन पावर को लेकर आते हैं और वहाँ टास्क परफॉर्म होता है। तो ये fixed positionlayout होता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट लेआउट है कॉम्बिनेशन लेआउट। कॉम्बिनेशन लेआउट में जो हमने ऊपर तीनों जो लेआउट समझे हैं उन सब का कंबाइन किया जाता है, क्योंकि क्या है कि इसमें जो तीनों लेआउट्स हमने देखे हैं उसमें फ्लेक्सिबिलिटी बहुत कम होती है और मैन्युफैक्चरिंग में फ्लेक्सिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसलिए कॉम्बिनेशन लेआउट का अभी इसलिए जनरेशन मतलब जन, जनरेट हुआ क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए होती। तो इन तीनों के जो प्लांट लेआउट्स हैं उनके प्रोडक्ट, प्रोसेस और फिक्स्ड पोजीशन के जो एडवांटेजेस हैं वो कंबाइंड में कॉम्बिनेशन लेआउट में हमको मिलते हैं। इसलिए कॉम्बिनेशन लेआउट में मतलब दो या तीन plant layout का कंबाइन किया जाता है। जैसे लाइन प्रोडक्ट और प्रोसेस को कंबाइन करते हैं या फिर प्रोसेस और फिक्स पोजीशन को कंबाइन करके कॉम्बिनेशन लेआउट जनरेट किया जाता है। इसमें जो भी उनके एडवांटेजेस होते हैं उसका यूज़ किया जाता है और डिसएडवांटेजेस को डिनाई किया जाता है फिर या फिर वहाँ पे वो नेगलेक्ट हो जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपने चारों plant layout को विथ एग्जांपल अच्छे से समझा होगा और अब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा इन चारों प्लांट लेआउट्स में। हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं फैब्रिकेशन, मैन्युफैक्चरिंग, सप्लाई चेन पे, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। और किसी नए टॉपिक पे आपको वीडियो जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम उस टॉपिक पे भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। Thank you friends, thanks for.